गुड मॉर्निंग। आज 13 अप्रैल 2023 है। आज के Current affairs के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे। आज का मोटिवेशन, अपनी कोशिशों को जारी रखें, लक्ष्य भी हासिल होगा और अनुभव भी मिलता रहेगा। आज का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है। ऑप्शन ए जेनेवा में, ऑप्शन बी रोम में, ऑप्शन सी सिडनी में, ऑप्शन डी टोक्यो में। ये क्वेश्चन यूपी पीसीएस 2010 में पूछा गया था। इस क्वेश्चन का आंसर आपको वीडियो के एंड में मिलेगा। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने विनायक दामोदर सावरकर के जन्मदिन को स्वतंत्र वीर गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने विनायक दामोदर सावरकर के जन्मदिन को स्वतंत्र वीर गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। विनायक दामोदर सावरकर की जन्म जयंती 28 मई को होती है। ये भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में सावरकर के योगदान को भी उजागर करेगा, उनकी विचारधारा का प्रचार करेगा और सामाजिक सुधारों के लिए उनके अभियानों पर ध्यान केंद्रित करेगा। विनायक दामोदर सावरकर का जन्म 28 मई 1883 को महाराष्ट्र के नासिक जिले में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन के सिंह किस राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं? हाल ही में एन के सिंह को त्रिपुरा राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। त्रिपुरा के उच्च न्यायालय की स्थापना 23 मार्च 2013 को हुई थी। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री मणिक साहा है। त्रिपुरा के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य है। त्रिपुरा तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पार्किंसंस दिवस कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष विश्व पार्किंसंस दिवस 11 अप्रैल को मनाया जाता है। इस दिन डॉक्टर जेम्स पार्किंसन की जयंती होती है और पार्किंसंस रोग सेंट्रल नर्वस सिस्टम का एक रोग है। इस वर्ष इसकी थीम है hashtag take six four P D. Next question है, किस राज्य की गोंड पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है? मध्य प्रदेश राज्य की गोंड पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है। मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना 1 नवंबर 1956 को की गई थी और क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का दूसरा बड़ा राज्य है मध्य प्रदेश। इसकी सीमा छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान और उत्तर प्रदेश से लगती है। मध्य प्रदेश का राजकीय पशु बारहसिंगा है और राजकीय पक्षी दूधराज या पैराडाइज फ्लाई कैचर है।
मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं। मध्य प्रदेश के गवर्नर मंगूभाई पटेल है। मध्य प्रदेश में विश्व धरोहर स्थलों में खजुराहो मंदिर, सांची स्तूप, भीमबेटका गुफाएं स्थित है। मध्य प्रदेश की मुख्य नदी नर्मदा है। राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, कूनो नेशनल पार्क और मुख्य जनजातियों में भील, गोंड, कोरकू, बैगा आदि शामिल है। जीआई टैग का पूरा नाम जियोग्राफिकल इंडिकेशन यानी कि भौगोलिक संकेतक है। World intellectual property organisation WIPO के मुताबिक जीआई टैग एक लेबल है। इसके तहत किसी भी इलाके में किसी प्रोडक्ट को एक विशेष भौगोलिक पहचान दी जाती है। उस प्रोडक्ट की गुणवत्ता, उसकी क्वालिटी उस पर्टिकुलर स्थान विशेष के भौगोलिक गुणों से होती है। भारतीय संसद ने प्रोडक्ट के रजिस्ट्रेशन और संरक्षण को लेकर दिसंबर 1999 में एक एक्ट पारित किया और इस एक्ट को 2003 में लागू किया गया। भारत में 2004 में पहला जीआई टैग दार्जिलिंग की चाय को दिया गया। जीआई टैग देने के लिए ये देखा जाता है कि जिस वस्तु का उत्पादन हो रहा है उसके उत्पादन में वहाँ की भौगोलिक स्थिति का कितना योगदान है। इसके साथ ही वस्तु की क्वालिटी को भी परखा जाता है। एक बार जीआई टैग मिलने के बाद वो 10 वर्षों तक वैध रहता है। इसके बाद यदि कोई जिला अपने प्रोडक्ट की जीआई टैग की अवधि को बढ़ाना चाहता है तो वो फिर से आवेदन कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला three D printed post office कहाँ खोला जाएगा? भारत का पहला three D printed post office Bengaluru में खोला जाएगा। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर बेंगलुरु में खुलेगा। इसका आकार हज़ार वर्ग फुट होगा और काम करीब 45 दिनों में पूरा होने की उम्मीद है। एल एंड टी द्वारा बनाए जा रहे इस पोस्ट ऑफिस की लागत 23 लाख रुपए आंकी गई है, जो सामान्य से 40 प्रतिशत कम है। आईआईटी मद्रास ने इसे डिज़ाइन किया है। बेंगलुरु कर्नाटक की कैपिटल है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई है। कर्नाटक के राज्यपाल थावरचंद गहलोत है। कर्नाटक में कुछ राष्ट्रीय उद्यान नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान, अंशी नेशनल पार्क आदि स्थित है। यहाँ पर शरावती नदी पर जोग या गरसोप्पा जलप्रपात स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 किसने जारी किया? हाल ही में राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 आर के सिंह द्वारा जारी किया गया। विद्युत मंत्रालय के केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 की रिपोर्ट जारी की। इसमें पाँच राज्य फ्रंट रनर श्रेणी में आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, राजस्थान, तेलंगाना और अचीवर श्रेणी में चार राज्य हैं असम, हरियाणा, महाराष्ट्र और पंजाब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस प्रत्येक वर्ष 11 अप्रैल को मनाया जाता है। 11 अप्रैल को कस्तूरबा गांधी की जयंती होती है। उनका जन्म 11 अप्रैल 1869 को हुआ था। ये उनकी एक सौ चौवनवीं जयंती है। 2003 को पहला राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया गया और भारत राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाने वाला पहला देश था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कजाकिस्तान में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में निशा दहिया ने कौन सा पदक जीता? हाल ही में कजाकिस्तान में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में निशा दहिया ने रजत पदक जीता। इन्होंने 68 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक प्राप्त किया। इनके अलावा प्रिया मलिक ने 76 किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीता। नेक्स्ट आज का क्वेश्चन था, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है। इसका आंसर हो जाएगा, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय जेनेवा में अवस्थित है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना 23 मार्च 1950 को की गई थी। इसका मुख्यालय जेनेवा में है। 23 मार्च को ही विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष पेटेरी तालास है।